चलिए, भारत में आर्थिक नियोजन से संबंधित सारे प्रश्न हम आज करेंगे और economics से संबंधित था, भारतीय अर्थव्यवस्था से संबंधित जितने भी प्रश्न बन सकते हैं हम कोशिश करेंगे आपको क्लियर हो जाए। बस आपका सपोर्ट और सब्सक्राइब बना रहा तो मैं इसी तरह मेहनत करने के लिए पीछे नहीं हटूंगा, मेहनत करता रहूंगा। तो इसमें हम पढ़ने जो जाएंगे भारत में आर्थिक नियोजन में, इसमें पंचवर्षीय योजना जो है सबसे ज़्यादा सवाल पूछा है, तो इसमें जितने भी सवाल पंचवर्षीय योजना से होंगे उस पर ज़्यादा हम फोकस करेंगे, ध्यान रखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सवाल है कि पहला कि सन 1934 में सर्वप्रथम किसने भारत के लिए नियोजित अर्थव्यवस्था नामक पुस्तक लिखी है? तो इनका नाम है एम विश्वेश्वर राय। क्या बताइएगा? विश्वेश्वर राय बताइएगा। इसमें देखिए सन 1934 में सर्वप्रथम जो है किसने भारत के लिए नियोजित अर्थव्यवस्था नामक पुस्तक लिखी लिखी है? तो याद रखिएगा एम विश्वेश्वर राय। अब सवाल कैसे बनते हैं इस चीज़ पे नोटिस करिएगा। तो सवाल क्या बनता है कि एम विश्वेश्वर राय जो हैं 1934 में जो है सर्वप्रथम जो पुस्तक लिखे हैं उस पुस्तक का नाम क्या है? तो नियोजित अर्थव्यवस्था नाम है। तो ये तो आपको क्वेश्चन अगर पूछेगा तो क्लियर हो जाएगा। अगर ये भी पूछ सकता है कि 1934 में जो सर्वप्रथम जो पुस्तक हुई है जो कि नियोजित अर्थव्यवस्था लिखी गई है, कौन लिखे? तो एम विश्वेश्वर राय, जो कि आप देख रहे हैं इस क्वेश्चन को। आपसे और सवाल क्या पूछेंगे? तो पूछेगा सर्वप्रथम जो है कांग्रेस ने, सर्वप्रथम जो है कांग्रेस ने 1938 ईस्वी में किसके अध्यक्षता में एक राष्ट्रीय नियोजन समिति का गठन किया गया? तो जवाहरलाल नेहरू के समय, क्योंकि उस समय वो पीएम थे, फर्स्ट पीएम थे। तो अगर आपसे पूछेगा कि सर्वप्रथम कांग्रेस ने 1938 में क्या किए थे कि जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में राष्ट्रीय नियोजन समिति का गठन किए थे, तो आपको अगर आएगा सवाल तो आप क्लियर हो जाएगा। आपसे पूछेगा कि 1944 ईस्वी में मुंबई के आठ प्रमुख उद्योगपतियों ने कौन सी एक सूत्रबद्ध योजना प्रस्तुत की? तो वो है बॉम्बे प्लान। बॉम्बे प्लान के लोग थे, बॉम्बे प्लान, बॉम्बे के लोग जो हैं आठ प्रमुख जो उद्योगपति थे, मतलब बिजनेसमैन थे, वो क्या किए थे, एक सूत्रबद्ध करके योजना प्रस्तुत किए थे। कब किए थे? तो 1944 में, मतलब 1944 में। तो उस जो प्लान का नाम क्या था? तो बॉम्बे प्लान था। ठीक है, ये समझ गए। अगर आपसे पूछे कि श्री श्रीमन नारायण, श्रीमन नारायण ने 1944 ईस्वी में, मतलब 1944 में एक योजना निर्मित जो है किस नाम से की थी? तो गांधीवादी योजना के नाम से शुरू की थी। तो आपसे पूछेगा श्रीमन नारायण जो थे, जो कि 1944 में, मतलब 1940 में एक योजना निर्मित किए थे, उस योजना का नाम था गांधीवादी योजना। ठीक है, ऐसे सवाल आपसे पूछेगा। और सवाल क्या पूछेगा? तो श्री एम एन राय जो थे, श्री एम एन राय जो थे, याद रखिएगा अप्रैल 1945 में कौन सी योजना निर्मित की थी? तो जन योजना की थी। तो जो है श्री एम एन राय ने अप्रैल 1945 ईस्वी में कौन सी योजना निर्मित की? तो जन योजना निर्मित की थी। तो ये समझ गए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि भारत में योजना से संबंधित जो पहला विचार प्रस्तुत करने का श्रेय जो है किसे जाता है? तो हम बहुत अच्छे से जानते हैं कि जो कि 1934 में किए थे वो करने वाले कौन है? एम विश्वेश्वर राय थे, जो कि 1934 में पुस्तक लिखे थे। कौन सा पुस्तक? तो नियोजित अर्थव्यवस्था। तो इन्हीं का सबसे पहले श्रेय जाता है, जो कि योजना से संबंधित पहला विचार देने वाले व्यक्ति माने जाते हैं एम विश्वेश्वरैया, विश्वेश्वरैया। ठीक है, आपसे और सवाल क्या पूछेगा, भारत में आर्थिक नियोजन जो है कब शुरू हुआ? तो हमेशा याद रखिएगा एक अप्रैल, एक अप्रैल 1951 को हुआ था। तो आपसे अगर पूछते कि भारत में आर्थिक नियोजन कब शुरू हुआ, तो 1 अप्रैल 1951 से शुरू हुआ था। देखिए इस सवाल को ध्यान से थोड़ा देखिएगा कि पूछेगा कि प्लानिंग एंड द पुअर जो होते हैं पुअर के लेखक कौन हैं? तो बी एस मिनहास। कैसे बोलिएगा? मिनहास। क्या बोलिएगा? मिनहास जी थे। तो प्लानिंग एंड द पुलर मतलब पुअर, जो poor P double O R poor याद रखिएगा के लेखक कौन हैं? तो बी एस मिनहास जी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिए ध्यान से, इस क्वेश्चन को जैसे पढ़िएगा उसी तरह क्वेश्चन आता है economics में, बस थोड़ा सा ध्यान देने की बात होती है क्योंकि शब्द का खेल है economics में। आंकड़े पे इस बुक के हिसाब से आंकड़े पे ध्यान नहीं दीजिएगा क्योंकि आंकड़े से मैं पहले बोल दे रहा हूँ, आंकड़े बदलते रहते हैं, वो करंट में आपको करवा देंगे। स्वतंत्रता पूर्व डॉक्टर जो एम विश्व विश्वेश्वरैया जो हैं, विश्व विश्वेश्वर रैया, विश्वेश्वर रैया जो हैं ने भारत में नियोजन की एक योजना प्रस्तुत की थी। यह योजना कितने वर्ष की थी? तो 10 वर्ष की थी। आप समझ जाइए, 5 वर्ष का एक योजना बाद में जो पंचवर्षीय योजना सुनते हैं वो उससे पहले क्या था, 10 वर्ष का योजना था, जो कि विश्वेश्वर राय जो थे 1934 में, रैया जो थे, रैया जो है 1934 में जो है ये जो योजना शुरू किए थे वो 10 वर्ष का रखे थे, मतलब प्रस्तुत किए थे। स्वतंत्र पूर्व, पूर्व जो डॉक्टर एम विश्वेश्वर राय, राय जो थे, रैया बोलिए, तो वो जो है 10 वर्ष का वो प्लान दिए थे, योजना जो है 10 वर्ष का रखे थे। समझ गए? ऐसे याद रखिएगा ना, कोई दिक्कत? ठीक है।
आपसे सवाल पूछेगा आर्थिक नियोजन जो है विषय क्या है समवर्ती सूची में, और ये सूची आपसे पूछेगा, ठीक है, कि आर्थिक नियोजन विषय जो है किससे है, तो समवर्ती सूची से है, ये जरूर ध्यान रखिएगा। तो पूछेगा कि आर्थिक नियोजन जो है किस विषय में आता है भाई, तो आप बता दीजिएगा, क्या बताइएगा, समवर्ती सूची में आता है, मतलब केंद्र और राज्य दोनों मिलकर काम करेंगे, उसी को समवर्ती सूची में रखते हैं। समझ गए। तो आपसे और सवाल क्या पूछेगा, तो भारत में योजना की अवधारणा कब स्वीकार की गई। तो अगर पूछा जाए कि भारत में जो है योजना जो बनता है, प्लानिंग जो बनता है, उसकी अवधारणा जो होता है कब स्वीकार किया, तो आप ध्यान रखिएगा 15 मार्च याद रखेंगे, 1950 याद रखिएगा। तो 1950 तो पक्का याद रखिएगा, क्योंकि अवधारणा को स्वीकार किया गया था 50 में, लेकिन लागू किया गया है आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि 1951 में, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब चलिए पंचवर्षीय योजना बनाने की जो है जिम्मेदारी किसकी है, तो योजना आयोग की है। आप समझ गए। अगर पंचवर्षीय योजना बनाने की बात की जाए तो योजना आयोग से है। तो मैंने पंचवर्षीय योजना तो मैंने एक अलग जो है वीडियो स्टैटिक जीके के रूप में मैंने बना दिया था, लेकिन इस बुक के अनुसार मैंने रिमाइंडर बुक के अनुसार नहीं बनाया था। लेकिन इस बुक से अगर आप पढ़ लेते हैं तो 100% मैं बोलता हूँ कि पंचवर्षीय योजना से अगर क्वेश्चन आता है तो छूटने का नाम नहीं लेगा, बस ध्यान दीजिएगा, ठीक है। चलिए मैं एक और बात क्लियर कर देता हूँ, बार बार कमेंट आ रहे हैं मुझे कि 9 मई जो है, 9 मई और 26 अप्रैल 1858, ठीक है, याद रखिएगा अठारह सौ अंठावन। तो ये जो कुंवर सिंह की जो मृत्यु की बात होती है ना, तो 9 मई और 26 अप्रैल में जो है 26 अप्रैल को जो है बिहार सरकार मेंशन किया है, इसलिए 26 अप्रैल को मानते हैं। और 9 मई को जो है पहले 9 मई ही हल्ला हुआ था, मतलब 9 मई को ही इनको 9 मई बताया जाता है कि कुंवर सिंह की मृत्यु है। लेकिन 26 अप्रैल जो है ऑफिशियल मान लिया है बिहार सरकार, तो हम 26 अप्रैल को ही मानेंगे, ये ध्यान रखिएगा। इस बुक में 9 मई दे दिया है। और एक बात मैं बता दूं कि आज अभी तक जितना एग्ज़ाम हुआ है कुंवर सिंह के जो है जन्म को लेकर जो है सॉरी मृत्यु को लेकर अभी कंफर्म क्लियर नहीं किया था, क्योंकि 22 से 23 की बात करते हैं, 22 अप्रैल से 23 अप्रैल में उनकी जो है घायल की जो है चर्चा हुई थी, लेकिन मृत्यु की चर्चा जो है 26 और 9 कन्फ्यूजन में रह गया था, जिसमें 26 को बिहार सरकार मानता है, ठीक है, ये ज़रूर ध्यान रखिएगा। तो आपसे अगर पूछेगा तो देखिए 9 या 26 में एक ही ऑप्शन देगा, दोनों नहीं देगा। और सबसे बड़ी बात कि अभी तक एग्जाम में 9 से 26 का हम नहीं पूछते हुए देखें, मतलब मंथ नहीं पूछा है, जब भी पूछा है तो सिर्फ ईयर्स पूछे, मतलब वर्ष पूछे। मैंने जहाँ तक था मैंने कोशिश किया समझाने की, या ध्यान रखिएगा। अब चलिए सवाल करते हैं। अब आ गए हम पंचवर्षीय योजना। तो पंचवर्षीय योजना की जो ड्राफ्ट रूप रेखा का जो अनुमोदन जो है कौन करता है, तो हम बहुत अच्छे से जानते हैं, राष्ट्रीय विकास परिषद करता है। तो अगर आपसे पूछेगा कि पंचवर्षीय योजना का जो ड्राफ्ट रूपरेखा जो है तैयार कौन करता है, तो आप बता दीजिएगा राष्ट्रीय विकास परिषद करता है। कौन करेगा? राष्ट्रीय विकास परिषद। अगर आपसे पूछे कि पंचवर्षीय योजना का अंतिम जो है प्रारूप कौन प्रस्तुत करता है, तो राष्ट्रीय विकास ही करेगा। देखिए पंचवर्षीय योजना की अगर ड्राफ्ट की रूपरेखा की बात होगी तो वो भी करेगा राष्ट्रीय विकास परिषद। अगर पंचवर्षीय का अंतिम प्रारूप की बात होगी तो भी करेगा हमारा राष्ट्रीय विकास परिषद। तो ये फिक्स कर लीजिए कि राष्ट्रीय विकास परिषद जो है हमारा रूपरेखा भी तैयार करेगा पंचवर्षीय योजना का, ड्राफ्ट रूपरेखा भी करेगा और अंतिम प्रारूप को प्रस्तुत भी करने का काम जो है राष्ट्रीय विकास परिषद का है। ठीक है, आपसे अगर पूछे कि राष्ट्रीय योजना समिति की स्थापना कब हुई, तो 1938 में, जो कि आप जानते हैं। तो 1938 में जो हुआ, क्या हुआ भाई, तो राष्ट्रीय योजना समिति की जो स्थापना हुई 1938 में, वो आपको पता है। क्यों? क्योंकि उस समय अध्यक्षता कौन कर रहे थे, तो वो कर रहे थे हमारे जवाहरलाल नेहरू। ये ज़रूर सवाल पूछता है। तो राष्ट्रीय योजना समिति उसी समय बनी थी जब जवाहरलाल नेहरू थे, अध्यक्षता कर रहे थे, और उस समय ही राष्ट्रीय योजना समिति की स्थापना हुई थी। ये ज़रूर ध्यान रखिएगा। आपसे और क्या पूछेगा, राष्ट्रीय योजना समिति की जो है समिति के अध्यक्ष पद पर नियुक्त होने वाले प्रथम व्यक्ति थे कौन? तो जवाहरलाल नेहरू, जो कि हम पढ़े थे, कब नियुक्त हुए थे, तो 38 में ये तो अध्यक्षता की बात ही करते हैं। और उस समय राष्ट्रीय योजना समिति के अध्यक्षता के पद की नियुक्ति की बात हो रही थी, उस समय कौन बैठे थे? तो जवाहरलाल नेहरू बैठे थे, याद रखिएगा, अध्यक्षता किए थे। ठीक है, अगर आपसे पूछेगा कि राष्ट्रीय योजना समिति की रिपोर्ट जो है कब प्रकाशित हुई है, तो 1949 में याद रखिएगा। 1949 ईस्वी में क्या हुआ था कि राष्ट्रीय योजना समिति का रिपोर्ट जो है प्रकाशित हो गया था। तो अगर पूछे कि जो राष्ट्रीय योजना समिति का जो रिपोर्ट होता है वो 1949 में जो है प्रकाशित हुआ था, मतलब उन्नीस सौ उनचास में। ये आप समझ गए। अगर आपसे और सवाल क्या पूछेगा, तो सर्वोदय योजना का प्रारूप जो है किसके द्वारा तैयार किया जाता है, तो आप जानते हैं सर्वोदय योजना जो है, सर्वोदय योजना का जो प्रारूप है वो तैयार करने वाले व्यक्ति हैं जयप्रकाश नारायण। तो किसके द्वारा तैयार होता है, तो जयप्रकाश नारायण द्वारा ये तैयार हुआ था। कौन सा, तो सर्वोदय योजना का प्रारूप। समझ गए। तो सर्वोदय योजना से अगर संबंधित बात किया जाए तो जयप्रकाश नारायण को याद रखिएगा। ठीक है, अगर सवाल आए तो छूटना नहीं चाहिए। अब 1944 को आप पढ़े हैं, बहुत अभी जस्ट ऊपर पढ़ के आए हैं। कैसे, तो श्रीमन एक नारायण थे जो कि 1944 में क्या किए थे, श्रीमन नारायण जी जो थे 1944 में क्या क्या हुआ था कि योजना निर्मित जो है कि, किए थे, उसका नाम रखे थे गांधीवादी। क्या रखे थे? गांधीवादी योजना रखे थे। समझ गए? 1944 आपको याद है। अब इसमें 1940 क्यों आया ये इस दिमाग में लगाइए। तो देखिए, भारत सरकार ने एक पृथक विभाग जो है बनाया जिसका नाम रखा नियोजन एवं विकास विभाग रखा। और कब खोला गया था? तो 1944 में ही खोला गया था। तो 1944 से मतलब 1944 से तीन क्वेश्चन बनने की संभावना होती है। पहला तो बनता है कि श्रीमन नारायण जो हैं 1944 में योजना निर्मित किए थे, उस योजना का नाम गांधीवादी योजना था। एक था कि 1944 में ही बम्बे के आठ प्रमुख उद्योगपति जो बिजनेसमैन थे, एक सूत्रबद्ध नियोजन समिति का गठन किए 1944 में, जिसे बॉम्बे प्लान बोलते हैं। तो आपको क्लियर हो गया 1944 से अगर क्वेश्चन आएगा तो, है ना। तो इसमें भी ध्यान रखिए कि भारत सरकार ने एक पृथक विभाग नियोजन एवं विकास विभाग कब खोला था? तो 1944 में खोला था, तो 1944 में खोला था। अगर आपसे पूछे कि नियोजन एवं विकास विभाग का कार्यकारी सदस्य कौन थे, तो इन्हें ध्यान रखना होगा दलाल। दलाल जी थे। तो दलाल से पहले नाम क्या है? तो आदर्श शियर, आदर्श शियर नाम था। क्या था? आदर्श शियर दलाल नाम है इनका। तो आपसे पूछेगा कि नियोजन एवं विकास विभाग का कार्यकारी सदस्य कौन थे, मेंबर कौन थे, तो आदर्श शियर दलाल थे। और कब हुआ था ये बताइएगा विभाग का, तो 1944 में हुआ था। ठीक है। भारत में नियोजित आर्थिक विकास का शुभारंभ अगर आप पूछेगा कब, तो 1951 बता दीजिएगा, बहुत इजी क्वेश्चन है। अगर आपसे ये पूछेगा कि किस अर्थशास्त्री ने विकासशील देशों के लिए रोलिंग प्लान की अवधारणा का सर्वप्रथम समर्थन किया, तो वो करने वाले गुन्नार जी थे। कौन थे? गुन्नार जी थे। तो गुन्नार मिर्डल बोलते हैं इनको, बस ये ध्यान रखिएगा। तो गुन्नार जी क्या किए थे? तो रोलिंग प्लान की जो है अवधारणा सर्वप्रथम जो हुआ था रोलिंग प्लान का, उसका समर्थन किए थे। समझ गए, कोई दिक्कत नहीं। अगर आपसे और क्या पूछेगा तो भारत में योजना आयोग द्वारा अब तक कितनी पंचवर्षीय योजना बनी है, तो आप अच्छे से जानते हैं कि बारहवीं पंचवर्षीय योजना। कांग्रेस अगर रहता तो तेरहवीं, चौदहवीं, पंद्रहवीं पंचवर्षीय योजना हो, होता, लेकिन मोदी जी आ गए तो मोदी जी जो आ गए वो सरकार पलट गई। तो आप जानते हैं कि भाजपा की सरकार आ गई, तो भाजपा ने क्या किया, पंचवर्षीय योजना के जगह पे नीति आयोग ले आया था 2014 के समय। तो आप समझते हैं अच्छे से, तो आप समझिए बारहवीं पंचवर्षीय योजना तक ही रहा है, आगे चल के बढ़ेगा क्या होगा वो तो देखा जाएगा। अब चलते हैं योजना आयोग द्वारा अब तक कितनी पंच जो है वार्षिक योजना बनाई जा चुकी है? तो सात वार्षिक योजना बनी है। तो आपसे पूछेगा, सबसे पहला सवाल तो आपको बहुत क्लियर कर लीजिए कि कितने पंचवर्षीय योजना आए थे, तो बारह। अगर आपसे पूछेगा योजना आयोग द्वारा जो है कितनी वार्षिक योजना आई थी, वार्षिक योजना मतलब बताएंगे, चलिएगा आगे। तो वार्षिक योजना बनाई बनाई थी, बनाई जा चुकी थी तो सात, मतलब कहने का मतलब पूरा पाँच साल नहीं आके दो वर्ष तीन वर्ष का ऐसे बना था ये, जो कि हम आगे चल के पढ़ेंगे। तीन वर्ष का जो होता है वार्षिक योजना मतलब तीन वर्ष का था। तो अगर पूछेगा कि योजना आयोग द्वारा बनाए गए वार्षिक योजना अगर आपसे पूछे तो सात थे, ये ज़रूर ध्यान रखिएगा, जो कि तीन वर्ष का होता था। ये समझ गए, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन इसका और भी डिटेल हम जानेंगे इसी बुक के माध्यम से, ये ज़रूर ध्यान रखेंगे। और भी क्या था, अनवरत अनवरत योजना किस अवधि के लिए बनाई गई थी, तो आप ध्यान रखिएगा, अगर अनवरत योजना जो है किस अवधि के समय बनाई गई थी, तो याद रखिएगा 1978 से 83 में बनाई गई थी। तो आप समझ जाइए, अनवरत योजना एक शुरू हुआ था, उसकी अवधि अगर आपसे पूछे तो 1978 से 83 बता दीजिएगा। अगर आपसे और सवाल क्या पूछेगा, तो भारत में कब योजना अवकाश लगा, तो भारत में कब योजना अवकाश लगा ये सवाल आपसे अगर पूछेगा तो योजना अवकाश लगा था 1966 से लेके 69 में लगा था, मतलब तीन साल का हुआ कि नहीं, वार्षिक लग गया कि नहीं, तो उसी को योजना अवकाश बोलते हैं, जो कि 1966 से 69 बताते हैं। ठीक है, ज़रूर ध्यान रखिएगा। अगर आपसे पूछेगा, आपसे क्या पूछेगा, किस पंचवर्षीय योजना के दौरान आर्थिक समृद्धि दर लक्ष्य से अधिक थी, तो प्रथम था। तो प्रथम अगर पूछा जाए, प्रथम पंचवर्षीय योजना की अगर बात होगी तो प्रथम पंचवर्षीय योजना में क्या हुआ था कि आर्थिक समृद्धि दर जो है लक्ष्य से अधिक हुआ था, लक्ष्य बहुत कम था और पूरा बहुत ज़्यादा हो गया था, लक्ष्य से ज़्यादा बहुत फायदे हुए थे कृषि में। अगर आपसे पूछे कृषि में नहीं, मतलब पंचवर्षीय योजना अगर देखा जाए तो कृषि के क्षेत्र में उस समय था किसान, उसमें बहुत फायदे हुए थे, ये ज़रूर ध्यान रखिएगा। तो लक्ष्य से ज़्यादा फायदा हुआ था प्रथम पंचवर्षीय योजना में, मतलब बहुत सफल रहा। प्रथम पंचवर्षीय योजना का काल अगर आपसे पूछे तो प्रथम पंचवर्षीय योजना का काल आपसे क्या पूछने की बात होती है, 1951 से 56 है। हम बहुत अच्छे से जानते हैं कि उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर छप्पन, पाँच साल की बात होती है। तो प्रथम पंचवर्षीय योजना कब आया था, 1951 से 1956 में आया था। अगर आपसे पूछेगा, आपसे और क्या पूछ सकता है, समझ में आता है, तो क्या पूछेगा, तो प्रथम पंचवर्षीय योजना में किस क्षेत्र को प्रमुखता दी गई थी, तो कृषि क्षेत्र में सबसे ज़्यादा प्रमुखता दी गई थी। अगर आपसे क्या पूछेगा तो देखिए, प्रथम पंचवर्षीय योजना विकास के किस मॉडल पर आधारित है, तो हेरोल्ड डोमर मॉडल पर आधारित है। तो ये सवाल पूछता है कि प्रथम पंचवर्षीय योजना का विकास जो है किस मॉडल पर है, हेरोल्ड डोमर मॉडल पर है। प्रथम पंचवर्षीय योजना की प्रमुख जो है क्या थी, तो कृषि क्षेत्र थी। अगर प्रथम पंचवर्षीय योजना का डेट पूछे तो आप याद रखिए 1951 से लेके 1956 था, ये जरूर ध्यान रखिएगा। मॉडल तो आप जान गए, हेरोल्ड डोमर मॉडल। अगर आपसे पूछेगा भारत में औद्योगिकरण की प्रक्रिया किस पंचवर्षीय योजना में प्रारंभ की गई थी, तो द्वितीय पंचवर्षीय योजना में शुरुआत की गई थी। तो द्वितीय पंचवर्षीय योजना में क्या हुआ था कि भारत में औद्योगिकरण की प्रक्रिया शुरू हो गई थी, मतलब उद्योग के लिए विकास के लिए वो डैम बनाना ये सब जो है शुरू हो गया था, ये ज़रूर ध्यान रखिएगा। ठीक है, अब चलिए इसमें थोड़े से हम बता ही देते हैं, टेबल में दिया हुआ है इसे हम छोटा कर देते हैं और मैं बता देता हूँ कि पंचवर्षीय योजना का मॉडल आगे याद कर लेते हैं। सबसे बड़ा सवाल बनता है मॉडल, क्या बनता है मॉडल। देखिए पंचवर्षीय योजना और सैद्धांतिक मॉडल, मतलब किस सिद्धांत पे किस मॉडल पे है ये है। ठीक है, तो देखिए प्रथम पंचवर्षीय योजना की अगर बात करेंगे तो प्रथम पंचवर्षीय योजना जो है हमारा है हैरोल्ड डोमर मॉडल पे है। तो आप याद रखिएगा अगर प्रथम पंचवर्षीय योजना शुरू करिएगा तो हीरो तो बनिएगा ना सर जी, हीरो बनिएगा तो हैरोल्ड डोमर मॉडल जैसे तो होंगे ही ना, हैरोल्ड जैसे लगेगा। तो प्रथम पंचवर्षीय योजना बन अगर शुरू होगा तो हैरोल्ड डोमर मॉडल पे ही होगा, क्योंकि कुछ तो नया शुरू हो रहा है, हैरोल्ड जैसा हो रहा है, हीरो जैसा हो रहा है, ऐसे आप याद कर सकते हैं। अगर फन, फन के साथ याद करते हैं तो अच्छी बात है। अगर चलिए द्वितीय पंचवर्षीय योजना की अगर बात करें तो महान लोविश बोला जाता है, तो पी महान लोविश नोविस बोलते हैं, मॉडल पर आधारित है द्वितीय पंचवर्षीय योजना। अगर तृतीय पंचवर्षीय योजना की अगर बात करें किस मॉडल पर है तो महान लोविस मॉडल पे ही है। तो द्वितीय और तृतीय अगर पंचवर्षीय योजना की बात होगी तो महान लोविस मॉडल पर ही आधारित है, ये जरूर ध्यान रखिएगा। आपसे और क्या पूछेगा कि चतुर्थीय पंचवर्षीय योजना की अगर बात करें तो चतुर्थीय पंचवर्षीय योजना की जो शुरुआत हुई थी एलन मार्वो एवं अशोक रुद्र के सामंजस्यपूर्ण जो है मॉडल पर हुआ था। तो आपसे अगर पूछेगा कि द्वितीय पंचवर्षीय योजना में दो मॉडल पर आधारित हुआ था, पहला मॉडल एलन मार्वे एवं अशोक रुद्र के सामंजस्यपूर्ण मतलब सहयोग से ये मॉडल बना था। तो चतुर्थ मॉडल जो है दो इसमें मॉडल है, दो व्यक्ति के मॉडल पर बना था, अशोक रुद्र और एलन मार्वे। देखिए पंचवर्षीय योजना की अगर बात करते हैं, पंचवर्षीय योजना की बात करते हैं तो योजना आयोग जो है कि दृष्टि योजना विभाग द्वारा ये प्रारूप तैयार किया गया था। इसका मॉडल का जो अगर रूप देखा जाए तो योजना आयोग खुद इस मॉडल का जो है लीडर बना था, ये मॉडल का तैयार किया था कौन, योजना आयोग। योजना आयोग अपने दृष्टि से देख लिया और योजना विभाग द्वारा तैयार कर दिया था ये प्रारूप। कौन सी पंचवर्षीय योजना शुरू करती थी, पंचमी पंचवर्षीय योजना, ये याद रखिएगा।
छठी पंच जो है पंचवर्षीय योजना की अगर बात करें तो छठी पंचवर्षीय योजना की अगर मॉडल की बात करें तो इसमें देखिएगा कई विकास युक्तियों की संरचनात्मक जो है परिवर्तन एवं समृद्धि पर जोर दिया था। कौन सा जो है हमारा छठी पंचवर्षीय योजना हैं उस परिवर्तन और समृद्ध पर जोर दिया था, ये जरूर ध्यान रखिएगा। छठा। सातवां पंचवर्षीय योजना की बात करें तो दीर्घकालीन विकास युक्तियों पर बल देते हुए उदारीकरण की ओर जो है अग्रसर है। तो ये मॉडल का नाम नहीं है, मॉडल का नाम तो आपको ऊपर ही था, ये सब मॉडल में ही संबंधित होते हैं। कहने का मतलब होता है कि सातवीं पंचवर्षीय योजना जो है ये किस, क्या आधारित है, क्या मॉडल था। तो आप देखिएगा कि दीर्घकालीन जो विकास युक्तियों की पर बल देने की बात हो रही थी और यानी कि उसका उदारीकरण का जो है की ओर अग्रसर होने की बात हो रही थी। ठीक है, तो ये इस तरह का मॉडल पे, इसमें मॉडल पूर्णतः नहीं बताया गया है कि किस नाम पे है, ये सब खाली मॉडल का है रूप है। अगर आपसे पूछे आठवीं पंचवर्षीय योजना तो उदारीकृत अर्थव्यवस्था के रूप में वर्णित जॉन डब्ल्यू मिलर मॉडल ने शुरू की थी। अगर आपसे पूछेगा मॉडल, देखिए आठवीं पंचवर्षीय योजना का मॉडल और भी बारह पंचवर्षीय योजना है जिसको हम बाद में बताएंगे। आठवीं पंचवर्षीय योजना की अगर बात करें तो उदारीकृत मतलब जॉन डब्ल्यू मिलर मॉडल पर आधारित था, बस इतना ध्यान रखिएगा। अगर आपसे पूछेगा द्वितीय पंचवर्षीय योजना का प्रारूप जो है किसने तैयार किया था, तो पीसी महालनोबिस ने की थी। तो पीसी महालनोबिस ने क्या किया था, द्वितीय पंचवर्षीय योजना के प्रारूप के रूप में तैयार किया था। ठीक है, ये सवाल आप समझ गए।
क्वेश्चन को देखिएगा ध्यान से, और क्वेश्चन जितने भी हो रहे हैं बहुत इंपॉर्टेंट है और पंचवर्षीय योजना से मिलाया हुआ क्वेश्चन है जो कि आपको बनेगा ही बनेगा, तो ये चीज़ को ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो देखिए पहला जो क्वेश्चन है इसमें, ये क्वेश्चन देखिए कि भारत में खादी एवं ग्रामीण उद्योग आयोग की स्थापना जो है किस पंचवर्षीय योजना के तहत की गई थी, तो द्वितीय पंचवर्षीय योजना, क्योंकि द्वितीय पंचवर्षीय योजना में ही उद्योग की बात की गई थी। आप जानते हैं अगर मॉडल आपसे पूछेगा कि द्वितीय पंचवर्षीय योजना का मॉडल क्या है, पीसी महालनोबिस बता दिएगा। आप जानते हैं। अब सोचिए कि अगर द्वितीय पंचवर्षीय योजना का डेट अगर आपसे पूछेगा तो आप क्या बताइएगा, नाइनटीन फिफ्टी सिक्स से लेके सिक्सटी वन तक है कि नहीं, क्योंकि नाइनटीन फिफ्टी वन से जो है फिफ्टी सिक्स तक तो प्रथम पंचवर्षीय योजना है, खत्म हो गया, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। आपसे क्या पूछेगा कि द्वितीय पंचवर्षीय योजना में सर्वाधिक परिव्यय किस पर किया गया था, तो परिवहन एवं संचार पर किया गया था। तो आपसे ये सवाल भी डायरेक्ट पूछता है कि द्वितीय जो पंचवर्षीय योजना हुआ था, five years plans जो है द्वितीय, योजना में सर्वाधिक परिव्यय किस पर किया गया था? तो आप बताइएगा परिवहन एवं संचार पर। आपसे और क्या पूछेगा, भारत की कौन सी पंचवर्षीय योजना योजना जो है, भारत की कौन सी जो है पंचवर्षीय योजना सोवियत संघ के 1928 के फील्डमैन योजना का अनुसरण करके तैयार किया गया है? बता सकते हैं? बहुत अच्छा है। तो आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि द्वितीय पंचवर्षीय योजना ही था जो कि सोवियत संघ से जो है, सोवियत संघ के जो 1928 का फील्डमैन योजना जाना जाता है उसका अनुसरण करता है, जो कि पी महालनोबिस ने हमारा द्वितीय पंचवर्षीय योजना के तहत ये मॉडल बना है। ठीक है, तो ये सवाल आपसे हूबहू पूछेगा कि बताइएगा द्वितीय पंचवर्षीय योजना जो है किसकी नकल करता है, किसके नकल से बना है? तो आप ये भी बता सकते हैं कि फील्डमैन योजना के तहत बना है, जो कि 1928 में सोवियत संघ से ये, सोवियत संघ में ये योजना चली थी। ठीक है, ये सवाल तो आप डायरेक्ट देख सकते हैं। और सवाल क्या बन सकते हैं? तो और सवाल है कि किस पंचवर्षीय योजना के दौरान देश में तीन लौह इस्पात संयंत्र स्थापित किया गया है? तो हम जानते हैं कि द्वितीय पंचवर्षीय योजना जो है औद्योगिक के लिए भी जाना जाता है, औद्योगिक के लिए ही आया था, प्रथम कृषि और दूसरा औद्योगिक। तो ये याद किया द्वितीय पंचवर्षीय योजना में ही हुआ था, तीन लौह इस्पात बने थे। कौन कौन बने थे ये सवाल पूछता है, ऐसे मैं पढ़ा चुका हूँ अगर मेरा पंचवर्षीय योजना देखे होंगे वीडियो तो। तो इस पे देखिए द्वितीय पंचवर्षीय योजना विधि में स्थापित तीन लौह इस्पात संयंत्र जो है कौन कौन है? तो दुर्गापुर, भिलाई, राउरकेला इस्पात संयंत्र है। लौह इस्पात संयंत्र है, याद रखिएगा, स्टील इस्पात संयंत्र भी कहा जाता है, ये भी ध्यान रखिएगा। तो आपसे पूछेगा कि तीन लौह जो इस्पात संयंत्र है वो द्वितीय पंचवर्षीय योजना में बनी थी, तो दुर्गापुर, भिलाई और राउरकेला लौह इस्पात संयंत्र है। क्लियर हो गया। अब आपसे और क्या पूछेगा, तो द्वितीय पंचवर्षीय योजना में किस क्षेत्र के विकास पर सर्वाधिक बल दिया गया था? अर्ध संचार पर दिया गया था, जिसमें हमारे लिए अर्ध संचार के लिए दिया गया था, जिसमें तीन लौह अयस्क बनाए थे, इसी के तहत बना था। किसके तहत? द्वितीय पंचवर्षीय योजना के तहत। ऐसे याद करते रहिएगा, द्वितीय पंचवर्षीय से अगर आएगा तो एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। जैसे देखिए और सवाल कैसे बन सकते हैं, जैसे बनता है कि किस पंचवर्षीय योजना में भारी उद्योग को प्राथमिकता दी गई है, तो आप ये जरूर ध्यान रखिएगा कि भारी उद्योग की बात हो, औद्योगिक की बात हो, तो ये सारा जो है द्वितीय पंचवर्षीय योजना के तहत किया गया है, ये ज़रूर ध्यान रखिएगा।
देखिए बता देते हैं हम, पंचवर्षीय योजना के तहत जो है पंचवर्षीय योजना के जो इतिहास में भारत की सर्वाधिक असफल योजना मानी जाती है हमारा तृतीय योजना, तृतीय पंचवर्षीय योजना। देखिए तृतीय पंचवर्षीय योजना जो है आप जरूर ध्यान रखिएगा कि तृतीय पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है, तो आत्मपोषित विकास की जो बात करता है। आत्मपोषित कहने का मतलब आत्मनिर्भर, स्वयं उत्पादक बोलते हैं, ठीक है। तो आत्मनिर्भरता की अगर बात करेंगे, स्वयं उत्पाद की बात करेंगे, तो तृतीय पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य कहा गया है। तृतीय पंचवर्षीय योजना की कार्यनीति में सर्वाधिक बल जो है किस क्षेत्र में विकास दिया गया था, तो कृषि के क्षेत्र में। तो तृतीय में भी कृषि पर दिया गया था, वही है आत्मनिर्भर स्वयं उत्पाद, ये ध्यान रखिएगा, जिसमें कृषि आता है जो कि ज़्यादा दिया गया था तीसरे में, है ना। तो अगर आपसे सवाल क्या पूछेगा कि भारत की किस पंचवर्षीय योजना ने अपनी प्राथमिकता को विकास से हटाकर प्रतिरक्षा की ओर केंद्रित किया, तो तृतीय पंचवर्षीय योजना में किया गया। तो आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि चीन और पाकिस्तान का लड़ाई हो गया था, जो कि बासठ पैंसठ की याद रखिएगा। तो चीन और पाकिस्तान की जो लड़ाई हुई थी उसके कारण क्या हुआ था कि हमारा भारत जो है सुरक्षित नहीं था, उसको क्या हुआ कि विकास की ओर छोड़कर आप प्रतिरक्षा की ओर बढ़ गया था, क्योंकि सबसे पहले हमारा देश को बचाना है, तो उसी में लग गया था। चलिए थोड़ा स्पीड चलेंगे, है ना। तो देखिए किस पंचवर्षीय योजना का मुख्य जो उद्देश्य है आर्थिक आत्मनिर्भरता था, तो चतुर्थ पंचवर्षीय योजना का था, समझ गए। तो देखिए तीसरा का भी आत्मनिर्भरता माना ही जाता है और चतुर्थ का आत्मनिर्भरता ही माना जाता है, ठीक है, ये जरूर ध्यान रखिएगा। तो मुख्य उद्देश्य जो है आर्थिक आत्मनिर्भरता जो रखी गई है चतुर्थ पंचवर्षीय योजना में रखी गई है। देखिए इस क्वेश्चन को तो आप समझ गए किस पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य जो है आत्मनिर्भरता है, तो चतुर्थ का और तीसरा का भी है। अगर आपसे पूछेगा किस पंचवर्षीय योजना विधि के दौरान सरकार ने वह कृषि नीति बनाई जिसने हरित क्रांति को जन्म दिया, तो इसमें ध्यान रखिएगा हरित क्रांति को जन्म देने की बात होगी तो तृतीय पंचवर्षीय योजना को कहेंगे। तो आप हमेशा ध्यान रखिएगा इसमें हरित क्रांति का जन्म हुआ है, ठीक है, ये ज़रूर ध्यान रखिएगा। तो तृतीय पंचवर्षीय योजना के तहत यह नीति बनाई गई थी, ठीक है। अगर आपसे पूछे कि किस योजना में भारत में स्व संपोषित विकास का जो है उद्देश्य सर्वप्रथम बनाया गया, अपनाया गया, तो तृतीय योजना के तहत बनाया गया था, यह समझ गए। और भी सवाल पूछेगा कि चौथा पंचवर्षीय योजना का वर्ष अगर पूछे तो 1969 से लेके 74 माना जाता है, ये जरूर ध्यान रखिएगा।
आपसे और क्या पूछेगा कि चौथा जो चौथी जो पंचवर्षीय योजना है अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो गडगिल योजना के नाम से जाना जाता है। तो गडगिल योजना के तहत क्या जाना जाता है? चौथे पंचवर्षीय योजना को जाना जाता है। आपसे पूछेगा किस पंचवर्षीय योजना में भारत की कृषि वृद्धि दर सर्वाधिक रही है? तो चौथी पंचवर्षीय योजना के तहत रही है। तो चौथी पंचवर्षीय योजना के तहत अगर देखा जाए तो आप याद रखिएगा कि पंचवर्षीय योजना में भारत की कृषि वृद्धि दर सर्वाधिक रहेगी, तो चौथी पंचवर्षीय योजना के तहत। अगर आपसे पूछेगा किसने पंचवर्षीय योजना का अभिगम पत्र जो है तैयार किया था, तो डीपी धर ने किया था। तो पांचवी, चौथा को ऐसा चर्चा नहीं आता है, ये जरूर ध्यान रखिए। तीसरा का भी वैसा चर्चा नहीं आता जो कि मैं पढ़ा चुका हूँ, आप देखे होंगे, लेकिन मॉडल की बात कर रहा हूँ। लेकिन पंचवर्षीय योजना का जो अभिगम पत्र जो है तैयार करने का मतलब मॉडल को कहते हैं डीपी धर ने। देखिए, न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम का जो प्रारंभ है किस पंचवर्षीय योजना में किया गया था? तो पांचवी पंचवर्षीय योजना में किया गया था। ठीक है, अगर आपसे पूछेगा, क्या पूछेगा, तो बीस सूत्रीय जो है आर्थिक कार्यक्रम प्रथम बार किस वर्ष जो है प्रारंभ किया गया? तो 1975 में जो है जो है शुरुआत किया गया था। तो बीस सूत्रीय आर्थिक कार्यक्रम की अगर बात करें प्रथम बार कब किया गया? तो 1974 में किया गया। ये सवाल आपसे अगर पूछेगा तो सोल्व कर लीजिएगा। और भी सवाल क्या पूछेगा कि तो राष्ट्रीय नियोजन में रोलिंग प्लान का नाम सुने होंगे कि अवधारणा लागू की गई थी तो जनता सरकार द्वारा की गई है। ये भी सवाल आपसे हूबहू पूछेगा तो ये भी तैयार रहेगा। तो राष्ट्रीय नियोजन में रोलिंग प्लान की अवधारणा जो है लागू जो है किया जाता है जनता सरकार द्वारा। तो जनता सरकार समझ रहे हैं, पब्लिक गवर्नमेंट है ना। अगर आपसे पूछे कि भारत में निर्देश निर्देशिता गरीबी विरोध कार्यक्रम के जो अवधारणा है किस पंचवर्षीय योजना में शामिल की गई है, तो पांचवी पंचवर्षीय योजना में शामिल की गई है। इसी के तहत अगर देखा जाए तो भारत में गरीबी हटाओ का नारा किस पंचवर्षीय योजना के तहत दिया गया है? तो आप अच्छे से जानते हैं कि भारत में गरीबी हटाओ का नारा जो दिया गया था पांचवी जो है पंचवर्षीय योजना में दिया गया था। ये भी सवाल बनेगा आपसे। और क्या सवाल बनेगा पंचवर्षीय योजना से? तो पांचवी पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य क्या था? निर्धनता उन्मूलन, मतलब गरीबी हटाओ, आर्थिक आत्मनिर्भरता बनाना है, यही इनका लक्ष्य था। बहुत आपको सुलभ हो जाएगा, है ना। तो इसमें देखिए किस पंचवर्षीय योजना के दौरान जो है आपातकाल की घोषणा लगी थी? पंचवर्षीय, पांचवी पंचवर्षीय योजना के तहत लगा था। आपसे और क्या पूछेगा कि भारत में राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक, जिसे नाबार्ड जो है की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना के दौरान हुई थी? तो छठी पंचवर्षीय योजना के तहत हुआ था। नाबार्ड जो है कृषि और ग्रामीण विकास बैंक है एक तरह से, उसकी विकास की गई थी आपको छठी पंचवर्षीय योजना में। और भी सवाल क्या पूछेंगे? तो और सवाल पूछता है कि किस पंचवर्षीय योजना, ठीक है, किस पंचवर्षीय योजना में विद्युत उत्पादन पर सर्वाधिक बल दिया गया था? तो छठी योजना पर दिया गया था, तो विद्युत पर उत्पादन पर दिया गया था। अगर आपसे पूछेगा कि छठी पंचवर्षीय योजना की अवधि अगर पूछे तो 1980 से 85 बता दीजिएगा। अब इसी को सोच लीजिए, 1980 से 85 की बात करते हैं तो छठी पंचवर्षीय योजना है, इसका डेट भी हम आगे मेंशन करेंगे। आपसे पूछेगा सातवीं पंचवर्षीय योजना का प्रारूप तैयार करने का श्रेय जाता है रामकृष्ण हेगड़े का। तो ये पूछेगा कि सातवीं पंचवर्षीय योजना का अगर पूछे कि मॉडल किस मॉडल पे है या कौन तैयार किए थे, तो रामकृष्ण हेगड़े ने की थी, हेगड़े ने किए थे। आत्मनिर्भरता किस योजना का मुख्य उद्देश्य था? तो सातवीं योजना का था। तो आत्मनिर्भरता का अगर मुख्य उद्देश्य पूछेगा तो सातवीं जो है पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य था। सातवीं पंचवर्षीय योजना के प्रारंभ किया गया एक महत्वपूर्ण रोजगार कार्यक्रम जो कि जी जे आर वाई कहते हैं, जिसे जवाहर रोजगार योजना के नाम से जानते हैं, शुरुआत की गई थी। सातवीं पंचवर्षीय पंचवर्षीय योजना की अवधि थी क्या थी? तो सातवीं पंचवर्षीय योजना की जो अवधि थी वो याद रखिएगा 1985 से 90 था। बस इतना ध्यान रखिएगा। क्या रखिएगा? सातवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि। आपसे और क्या पूछेगा? आठवीं पंचवर्षीय योजना का नवीन प्रारूप किससे के निर्देश में तैयार किया गया था? तो प्रणब मुखर्जी के निर्देश में किया गया था। या मॉडल पूछेगा तो प्रणब मुखर्जी। अगर आपसे पूछ दे कि किस पंचवर्षीय योजना में आर्थिक समृद्धि की दर अपने लक्ष्य से अधिक रही थी, तो आठवीं योजना में रही थी। प्रथम के बाद दूसरा बार कहिए कि आठवीं में सफल मानी जाती है, या तीसरा बार भी कह सकते हैं क्योंकि दूसरा में भी हमको लगभग फायदे हो गए थे। वह कौन सी योजना जो है जिसे चार सरकारों ने अपने अपने तरीके से प्रारूप तैयार किया था? तो ये आठवीं योजना जो है, आठवीं पंचवर्षीय योजना जो है, ऐसा है कि जो चार सरकारों ने अपने अपने तरीके से प्रारूप तैयार किया था आठवीं पंचवर्षीय योजना में। आठवीं पंचवर्षीय योजना का काल पूछे तो 1992 से बता दीजिएगा, 27 बता दीजिएगा। ये सवाल आपसे पूछता है, ठीक है। अगर आपसे पूछे कि किस पर नौवीं पंचवर्षीय योजना में प्राथमिकता दी, दी गई थी, तो न्यायपूर्ण वितरण एवं समानता के साथ मिलकर। तो अगर नौवीं पंचवर्षीय योजना के प्राथमिक लक्ष्य की बात होगी तो न्यायपूर्ण वितरण एवं समानता के साथ विकास किया जाएगा। अगर और भी सवाल क्या पूछेंगे तो नौवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि थी क्या, तो आप बहुत अच्छे से जानते हैं 1997 से लेके याद रखिएगा 2002 की बात करेगा। तो नौवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि अगर पूछे तो उन्नीस सौ सत्तावन से लेके 2002 बता दीजिएगा। और भी क्या पूछेंगे, और भी लक्ष्य पूछता है कि किस योजना काल में सर्वाधिक समृद्ध दर प्राप्त की गई थी, तो दसवीं योजना में की गई थी। तो किसमें की गई थी? दसवीं पंचवर्षीय योजना में किया गया था। यह भी सवाल आपसे पूछेगा। आपसे पूछेगा कि दसवीं पंचवर्षीय योजना के दौरान किस वर्ष भारत में आर्थिक वृद्धि दर सबसे अधिक रही है, तो आप जानते हैं 2006 से, याद रखिएगा 2006 से 2007 को माना जाता है। तो दसवीं पंचवर्षीय योजना के दौरान किस जो है किस वर्ष भारत में आर्थिक वृद्धि दर सबसे अधिक रही थी, तो 2006 से 2007 में मानी गई थी। ठीक है, अगर आपसे पूछे कि दसवीं पंचवर्षीय योजना के दौरान किस वर्ष भारत में आर्थिक जो है वृद्धि दर सबसे कम रही, तो जानते हैं वो वर्ष अगर पूछे तो 2002 से 2003 में सबसे कम रहा था, लेकिन 6 और 7 में अधिक रहा था। और भी पूछेगा कि दसवीं जो पंचवर्षीय योजना का काल अगर आपसे पूछे तो आप अच्छे से जानते हैं कि 2002 से 2007 के बीच ये दसवीं पंचवर्षीय योजना काल रहा था, क्योंकि 2002 से 5 साल जोड़ दीजिए तो 7 साल होगा, 2007 होगा कि नहीं, ये जरूर ध्यान रखिएगा। आपसे पूछेगा ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि अगर पूछे तो 7 से 12 बता दीजिएगा, 2007 से 12 बता देंगे और ये इंपॉर्टेंट है। तो प-, ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि अगर पूछे तो 2007 से 12 बता दीजिएगा। अब सवाल क्या बनता है, तो ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना के दौरान सकल घरेलू उत्पाद की समृद्धि दर कितने प्रतिशत प्राप्त करने का लक्ष्य रखा गया है, तो 9%। तो देखिए इसमें सवाल थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का अगर डेट पूछे तो 7 से 12 5 साल, ये तो सही है। और ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का जो योजना जो रखा गया था सकल घरेलू अगर जीडीपी की बात करें उसका कितना रखा गया था, कितना प्रतिशत का लक्ष्य रखा गया था, तो 9% रखा गया था। ठीक है, ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना के दौरान जो साक्षरता दर को बढ़ाकर कितना प्रतिशत करने का लक्ष्य निर्धारित किया था, 75% किया गया था, साक्षरता दर बढ़ाने का लक्ष्य रखा था। और भी सवाल पूछेगा कि ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना के दौरान कृषि क्षेत्र में कितने प्रतिशत की औसत विकास दर का लक्ष्य रखा गया था, तो 4.1 रखा गया था। तो 4.1% का लक्ष्य रखा गया था ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में। और भी सवाल पूछेगा कि ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में शिशु मृत्यु दर घटाकर कितने लाने की बात कही गई थी, तो 28% लाने की बात कही गई थी, मतलब प्रति 1000 जीवित जन्म पर रखा गया था, याद भी रख सकते हैं। अगर आपसे पूछे ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि में रोजगार के कितने नए अवसर सृजित करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है, तो 7 करोड़ रखा गया था, लक्षित किया गया है। अगर आपसे पूछे कि ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में भारत में आधारित आधारित जो संरचना में कितने निवेश की आवश्यकता जो है आकलित की गई है, तो 320 अरब डॉलर जो है अंकित क्या है, आकलित की गई थी, ठीक है। और भी सवाल क्या बनते हैं कि भारत की ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना के दौरान 9% जो है कि वार्षिक विकास पर दर प्राप्त करने के लिए जो है निवेश के स्तर को जीडीपी में कितना प्रतिशत का जो है बनाए रखना होगा, तो 35% बनाए रखना होगा, तभी ये फायदा करेगा, अन्यथा कोई काम का नहीं होगा। आपको और भी ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना से पूछेगा, क्या पूछेगा, तो भारत में ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना के दौरान कितने मेगावाट अतिरिक्त जो है विद्युत क्षमता सृजन करने का लक्ष्य रखा था, तो 60 से 70 हजार मेगावाट की जो है लक्ष्य रखी गई थी। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य क्या था, तो समाविष्ट आर्थिक वृद्धि करना, समाविष्ट आर्थिक वृद्धि करना ही जो है ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का था। अगर आपसे पूछे बारहवीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल पूछे तो 2012 से लेके 2017 की बात की जाएगी। तो याद रखिएगा बारहवीं पंचवर्षीय योजना अगर पूछे शुरुआत तो 12 से 17, क्योंकि 11 जो है कितना था, 12 तक था, आप बहुत अच्छे से जानते हैं। 12 कैसे, 7 से 12 जो है आपका ग्यारहवीं है और बारहवीं हो गया 12 से आपको 17। अब देखिए चा, चालू वर्ष, चालू जो वर्ष होते थे जिसे हम आगे चल के बताएंगे रोलिंग प्लान जिसे बोलेंगे, तो चालू वर्ष के लिए के लिए एक योजना जिसमें वार्षिक बजट शामिल होता है क्या कहलाता है, तो चाल चल योजना बनाता है जिसे रोलिंग प्लान बताते हैं। तो रोलिंग प्लान जो है एक वार्षिक बजट है, ये भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब और सवाल क्या बन सकते हैं, तो देखिए इसमें थोड़े ढूंढ लें, ध्यान रखिएगा। तो इसमें क्या बनता है कि अर्थव्यवस्था के विकास के लिए केंद्रीकृत नियोजना नियोजन जो है सर्वप्रथम कहाँ अपनाया गया, तो पूर्व सोवियत संघ में अपनाया गया। तो आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि नियोजित की बात करें, केंद्रीकृत नियोजन की बात करें सर्वप्रथम, तो हम सबसे ऊपर पढ़े थे कि हम सोवियत संघ से, और सोवियत संघ में ये शुरुआत सबसे पहले हुआ था 1928 में हुआ था, ये आप अच्छे से जानते हैं, ठीक है। और याद रखिएगा आपको अब भी जितने पढ़े हम तो बारहवीं पंचवर्षीय योजना तक पढ़ा दिए थे। पंच अब याद रखिएगा पंचवर्षीय योजना में जो जो मुख्य पूछ सकते हैं, योजना में जो मुख्य मुख्य लक्ष्य जो क्वेश्चन पूछ सकते हैं वो भी हम करवाएंगे अभी। जैसे रोलिंग प्लान अभी पढ़े पढ़े ना, तो उसी तरह पढ़ेंगे। तो जैसे अब तक भारत में योजना विधि में कितने बार योजना अवकाश लगा था, तो 3 बार लगा है। यही सवाल पूछता है, क्योंकि देखिए ग्यारह एक से लेकर बारहवीं पंचवर्षीय योजना का चलना, तो बीच में तो सत्ता जरूर पलटा होगा, ऐसा थोड़ी है कि सत्ता नहीं पलटेगा, पलटा होगा। तो याद रखिएगा उसमें ही उसी के बीच के दौरान को हम योजना अवकाश भी कहते हैं, ये ज़रूर ध्यान रखिएगा। या मान लीजिए उस समय कुछ दिक्कत है तो उस समय योजना अवकाश के दौरान ये सब किया जाता था। तो योजना अवकाश का मतलब है कि उसमें गैप हो जाना पंचवर्षीय योजना में, बस इतना ध्यान रखिएगा। तो तीन, तीन है, लेकिन कौन कौन है चलिए बाद में बताएंगे। तो भारत में भारत में शहरों को गंदगी बस्ती रहित जो है बनाने के लिए कौन सी योजना शुरू हुई थी, शुरू की गई है? तो इंदिरा, इंदिरा आवास योजना शुरू की गई है सफाई के मामले में, गंदगी बस्ती के मामले में, ये ज़रूर ध्यान रखिएगा। देखिए इस चीज़ को थोड़ा ध्यान देना होगा आपको कि महात्मा गांधी जो हैं, महात्मा गांधी राष्ट्रीय रोजगार योजना जो चालू हुआ है अधिनियम के अंतर्गत जो कार्यरत कामगार जो होते हैं, मजदूर जो होते हैं, किस पर आधारित है? तो मल्टी कमोडिटी एक्सचेंज सूचकांक पर आधारित होता है इनका, ये ज़रूर ध्यान रखिएगा। और डेली बेसिस पे ही काम के अनुसार पैसा मिलता है। और भी सवाल है कि भारत में नियोजित विकास का विरोध किसने किया था? तो महात्मा गांधी किए थे। तो नियोजित विकास एक हुआ था जो कि भा-, भारत में, उसका विरोध करने वाले हमारे महात्मा गांधी थे। देखिए गोल्ड हैंड कैश, हैंडशेक बोलते हैं, सॉरी गोल्ड हैंडशेक स्कीम जो है किससे संबंधित है? तो स्वैच्छिक, स्वैच्छिक सेवानिवृत्त से है। स्वेच्छा से आप सेवानिवृत्त हो सकते हैं, उससे संबंधित है गोल्ड हैंडशेक, गोल्डन हैंडशेक बोलते हैं। इंदिरा आवास योजना जो है किस लोगों को आवास में जो है सहायता देने वाली योजना है? तो आप गरीबी ग्रामीण जो आवास होते हैं, ग्रा-, ग्रामीण लोग जो होते हैं उनके आवास के लिए ये सहायता जो है देने वाली योजना है। याद रखिएगा इंदिरा आवास योजना, जैसे पीएम आवास योजना चल रहा है। देखिए मेक इन इंडिया कार्यक्रम का लोगो जो है क्या है? शेर था। तो एक शेर है, मेक इन इंडिया जो बनाया गया है उसका लोगो अगर पूछे तो शेर बता दीजिएगा। भारतीय नियोजन काल का जो कौन सा दशक जो है कृषि उत्पादन के दृष्टि से सर्वाधिक सफल माना जाता है? तो 1980 के दशक माने जाते हैं। तो 1980 के दशक क्या होते हैं? 1980 के दशक में अगर पूछा जाए तो कृषि उत्पादन की दृष्टि से सर्वाधिक सफल हुआ था, ये जरूर ध्यान रखिएगा, ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछेगा। योजना आयोग है ये क्या है? संसदीय विधान द्वारा निर्मित एक निकाय है, ये जरूर ध्यान रखेंगे।
कि भारत के प्रथम अगर योजना आयोग के अगर आपसे पूछे उपाध्यक्ष कौन है तो गुलजारी लाल नंदा। अगर आपसे पूछे कि देश के योजना आयोग के पदेन अध्यक्ष कौन होते हैं तो आप जानते हैं प्रधानमंत्री। तो ये दो चीज़ तो आप जान लीजिए कि प्रथम अगर पूछे उपाध्यक्ष कौन थे तो गुलजारी लाल नंदा थे, और प्रथम अगर पदेन अध्यक्ष की बात करें तो पीएम खुद होते थे, प्रधानमंत्री होते थे, जो कि जवाहरलाल नेहरू थे। ये आप अच्छे से जान लीजिए। अगर आपसे पूछा जाए कि योजना आयोग जो है क्या है, संसदीय विधान द्वारा निर्मित एवं निकाय है, आप अच्छे से जानते हैं, लेकिन इसे गैर संवैधानिक भी बोला जाता है क्योंकि ये पीएम के द्वारा ये बनाया जाता है या मंत्रिपरिषद के तहत ये भी बोल सकते हैं आप। आपसे क्या पूछेगा कि योजना आयोग के स्थान पर कौन सा जो है नया आयोग बना, तो नीति आयोग बन गया है, आप अच्छे से जानते हैं। तो आपसे अगर पूछेगा कि योजना आयोग के स्थान पर एक नया आयोग बना, वो याद रखिएगा नीति आयोग बना था, जो कि इसके अध्यक्ष अगर पूछा जाए तो आप जानते हैं मोदी जी हैं, बहुत अच्छे से।
आपसे और पूछेगा कि नीति आयोग का गठन जो है किस वर्ष किया गया, तो जनवरी 2015 में किया गया था। तो जनवरी 2015 में जो है नीति आयोग का गठन किया गया, क्योंकि पंचवर्षीय योजना के जगह पे ये नीति आयोग लाया गया था। नवगठित नीति आयोग का प्रथम अध्यक्ष किसे जो है बनाया गया, तो अरविंद पनगड़िया को बनाया गया। नवगठित एक नीति आयोग का अगर प्रथम अध्यक्ष पूछे तो अरविंद पगड़ जो है पनगड़िया है। इसमें नीति आयोग हम पढ़ने जा रहे हैं, तो नीति आयोग में ध्यान रखिएगा कि नीति आयोग का गठन अगर पूछे, वर्ष पूछे तो याद रखिएगा जनवरी 2015। अगर आपसे पूछे कि नवगठित नीति आयोग का प्रथम अध्यक्ष अगर किसे बोला जाता है तो अरविंद पनगड़िया को। जो नवगठित किए हैं, जो नीति आयोग को नवगठित किए हैं, वो उसके अध्यक्ष अगर प्रथम अध्यक्ष पूछे तो अरविंद पनगड़िया बता दीजिएगा। और भी सवाल क्या बन सकता है कि नीति आयोग का प्रथम मुख्य कार्यकारी जो अधिकारी जो जिसे हम बोलते हैं एससीओ, मतलब सीओ बोलते हैं, सॉरी एससीओ मैं बोल रहा हूँ, एससीओ जैसे कि कीवर्ड होते हैं वो छोड़ दीजिए। सीओ किसे बनाया गया है तो आप याद रखिएगा सिंधु श्री खुल्लर को। तो श्री जो सिंधु जो हैं, सिंधु श्री खुल्लर जो हैं वो क्या हैं पता है? नीति आयोग का प्रथम मुख्य कार्य कार्यकारी अध्यक्ष है, कार्यकारी अधिकारी है, याद रखिएगा, जिसे सीओ बोलते हैं। ठीक है, आप देख रहे होंगे राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन अगर आपसे पूछे तो किस वर्ष जो हुआ था या किस वर्ष किया गया था, तो 6 अगस्त 1952 में किया गया था। ये सवाल आपसे पूछेगा तो डायरेक्ट पूछेगा कि राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब किया गया, तो 6 अगस्त को किया गया था और कब किया गया था, 1952 में किया गया था। अगर आपसे पूछेगा कि सामुदायिक विकास कार्यक्रम का जो आरंभ है किस वर्ष हुआ, तो 1952 में ही हुआ था। ठीक है, तो राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन 6 अगस्त 1952, सामूहिक विकास सामुदायिक विकास की अगर बात करें, कार्यक्रम की बात करें तो 1952। अगर आपसे पूछे राष्ट्रीय विकास परिषद का अध्यक्ष जो हैं कौन होते हैं, तो हम जानते हैं कौन प्रधानमंत्री होते हैं, पीएम। फर्स्ट कौन थे, तो आप जानते हैं जवाहरलाल नेहरू। राष्ट्रीय विकास परिषद का पदेन सचिव जो होता है नीति आयोग के, नीति आयोग का सचिव होता है। आपसे पूछेगा पंचवर्षीय योजना, पंचवर्षीय योजना जो चालू हुआ था, आप देख सकते हैं पंचवर्षीय योजना को अनुमोदित करने वाली जो सर्वोच्च संस्था कौन सी थी, तो राष्ट्रीय विकास परिषद थी, आप अच्छे से जानते हैं। और भी सवाल बनता है कि भारत में वित्त आयोग के गठन का प्रावधान जो है संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है, तो आप अच्छे से जानते हैं 280 में वर्णित किया गया है, मतलब 280 में, समझ गए, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो भारत में वित्त आयोग की अगर गठन की प्रावधान की बात की जाएगी तो आप हमेशा आर्टिकल 280 याद रखिएगा, मतलब 280 याद रखिएगा, 280 आर्टिकल याद रखिएगा। आपसे क्या पूछेगा, वित्त आयोग है ये क्या है, संवैधानिक निकाय है, अब संवैधानिक जो है संस्था है, आप ये बता सकते हैं संवैधानिक, वित्त आयोग संवैधानिक है, गैर संवैधानिक नहीं है, ये जरूर ध्यान रखिएगा।
वित्त आयोग का गठन जो है कितने अवधि के लिए की जाती है? तो पाँच वर्ष के लिए की जाती है, जब तक सरकार तब तक ये, ठीक है, पाँच वर्ष के लिए की जाती है। आपसे और भी सवाल बनने की संभावना क्या है कि भारत में अभी तक कुल कितने वित्त आयोग का गठन किया जा चुका है? तो पंद्रह, ये भी जरूर ध्यान रखिएगा। तो भारत में अभी तक कुल कितने वित्त आयोग का गठन किया गया है? तो पंद्रह वित्त आयोग का गठन किया जा चुका है। देश के प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष अगर पूछा जाए कौन थे, तो केसी नियोग थे। अब एक बात ध्यान रखिएगा, वित्त आयोग जो गठन किया गया है अब तक पंद्रह है, लेकिन अब जो इधर जो हुआ था 2024 का चुनाव में, उसमें भी तो बजट की बात होगी, तो उसका बढ़ा दीजिएगा, 16 कर दीजिएगा, 16 कर दीजिएगा, ये ज़रूर ध्यान रखिएगा, ठीक है। अगर पूछा जाए कि देश के प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है, तो के सी नियोगी हैं, के सी नियोगी जी हैं। पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है, तो एन के सिंह, एन के सिंह हैं। चौदहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है, तो विजय केलकर जी हैं। और करंट में चेंज होते रहते हैं, सोलह सत्रह होते रहेंगे, तो आपको पढ़ते रहना होगा, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। तो पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष अगर आपसे पूछे तो एन के सिंह होंगे, चौदहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष होंगे तो विजय केलकर होंगे, ठीक है। अब प्रथम आपसे जो मैंने बता ही दिया, अगर नहीं बताया तो हम इसका एक जो है लिस्ट बना के भेज देंगे। केंद्र एवं राज्य के बीच वित्तीय विवादों के निपटारा हेतु कौन सा मुख्य एजेंसी है, तो वह है वित्त आयोग, ठीक है, क्लियर। तो अब सवाल बनता है कि हम नेक्स्ट चैप्टर आएंगे मुद्रा एवं बैंकिंग से संबंधित, जो कि इंपॉर्टेंट सवाल बनते हैं, एक से दो सवाल बनते हैं, जो अभी मैंने पढ़ाया पंचवर्षीय योजना, नीति आयोग, जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनने की संभावना निश्चित होती है। अब सवाल आपसे बनता है कि चलिए थोड़े से इसके डेट को याद कर लेते हैं, पं, जो है पंचवर्षीय योजना को, five years plans को। तो इसमें पढ़ेंगे, इसके बाद इसको समाप्त करेंगे और जो बचेगा वो हम जो नेक्स्ट वीडियो में लाएंगे। तो चलिए इसे ख़त्म कर देते हैं। तो इस चीज़ को देखिए, टेबल को अब शुरुआत करते हैं। पंचवर्षीय योजना अवधि और जीडीपी वार्षिक और उपलब्धि पूछेगा आपसे, तो कैसे याद रखिएगा। तो प्रथम पंचवर्षीय योजना का डेट तो हम जानते हैं 1951 से 1956 है। इसकी अगर लक्ष्य की बात करेंगे, जीडीपी की बात करेंगे, टू ज़ीरो टू पॉइंट वन रखा था, 2.1 रखे थे, लेकिन हम लोग इसका लक्ष्य में प्राप्ति बहुत अच्छा हुआ था, 3.6 हुआ था। तो ये चीज़ याद रखिएगा। आगे आपसे पूछेगा द्वितीय पंचवर्षीय योजना की अगर बात करेगा तो द्वितीय पंचवर्षीय योजना की लगातार कर लीजिए, मतलब 1951 से प्रथम जब हुआ था तो 56 से जोड़ लीजिए पाँच साल, तो 1956 से 61 माना जाता है, जिसका लक्ष्य रखा था 4.5, जिसमें लक्ष्य इसकी भी अच्छी हुई थी द्वितीय में 4.21 था, ठीक है, 4.21, 5 नहीं हुआ था लेकिन टू टू वन बोला जाता है या टू पॉइंट थ्री बोला जाता है। तो ये सब सवाल आपको नहीं पूछेगा। हाँ, ये सवाल पूछेगा कि तृतीय पंचवर्षीय योजना कब आई, तो 1961 से 66 मानी जाती है, मतलब उन्नीस सौ इकसठ से छियासठ मानी जाती है। इसका भी लक्ष्य आप याद रखिएगा पाँच दशमलव छः थे और इसका जो है क्या था, टू दशमलव सेवन टू था, जो कि तृतीय असफल होने का कारण मैंने बता चुका हूं, क्योंकि इस समय युद्ध हो चुके थे चीन का और पाकिस्तान का। दो मतलब युद्ध हुआ था, चीन से भी युद्ध लड़ रहे थे और पाकिस्तान से भी लड़ रहे थे, समझ गए। आपको सबसे ज़्यादा अब इम्पोर्टेंट क्या बनता है कि लक्ष्य को छोड़ दिए, पहला लक्ष्य याद हो गया, दूसरा हो गया, तीसरा हो गया। अब चलिए तो अब पढ़ेंगे क्या पढ़ेंगे कि तृतीय पंचवर्षीय योजना तो आपका हो गया, आपसे अब पूछेगा चौथी पंचवर्षीय योजना का डेट, तो याद रखिए 1969 से लेके 74 माना जाता है। तो 74 में याद रखिएगा चौथी पंचवर्षीय योजना आई थी, ये ज़रूर ध्यान रखेंगे। अगर पांचवी पंचवर्षीय योजना की अगर बात करते हैं तो पांचवी पंचवर्षीय योजना का अगर डेट पूछे तो 1974 से याद रखिएगा 79 होगा। तो पाँच साल जोड़ दीजिए, अगर उन्नीस सौ चौहत्तर से अगर पाँच साल जोड़ेंगे तो उन्नीस सौ, उन्नीस सौ उनासी होगा, क्योंकि 79 कहते हैं उसको। अगर छठी पंचवर्षीय योजना की बात करें तो बीच में योजना अवकाश आया था, आपको बताया था मैंने, तो गैप हो गया था, तो उसमें एक साल, एक साल कहिए, एक साल कहिए कि बीच में सत्ता जो है पलट जाती है तो हो जाता है, याद रखिएगा। तो छठी पंचवर्षीय योजना की बात करें तो 1980 से लेके 85 की बात करेंगे, ठीक है। अगर आपसे पूछेगा सातवीं पंचवर्षीय योजना की बात करेंगे तो 1985 से लेके आप याद रखिएगा 90, ये लगातार चलेगा, ठीक है, छठा सातवां लगातार चलेगा। और फिर आठवां जो है जो गड़बड़ा जाएगा तो ये याद रखिएगा ये चलेगा आठवां जो है 1992 से लेके 97 चलेगा, ठीक है, क्लियर। और इस जगह पे हम बताना भूल गए कि तृतीय पंचवर्षीय योजना के बाद जो है चौथी पंचवर्षीय योजना में योजना अवकाश लगा था तीन वर्ष का, ठीक है, तो याद रखिएगा। तो ये भी 66 के बाद 1960 मतलब 1969 से 74 हो गया था, ठीक है, तो तीन साल का ये लगा था, ये बताना मैंने भूल गया था, बता दिया मैंने। आठवीं पंचवर्षीय योजना की बात करें तो 1992 से 97 माना जाता है। देखिए छठा सात जो है सात चला था, उसके बाद जो है आठवां में थोड़ा दो साल का गैप हो गया था, ये याद रखिएगा। नौवीं पंचवर्षीय योजना में लगातार चलेगा, 1997 से लेके 2002 तक चलेगा। अब 2002 से भी लगातार चलेगा, दसवीं पंचवर्षीय योजना 2002 से सात चलेंगे, 2007 चलेंगे। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की बात करें तो 2007 से 12 चलेगा और बारहवीं पंचवर्षीय योजना आप अच्छे से जानते हैं 2012 से 17 चलेगा। तो ये हो गया आपका खत्म द्वितीय पंचवर्षीय योजना का डेट टाइम। अब बता दिया मैंने, योजना अवकाश लगा था बीच में, अब और एक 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 साल का जो है तख्ता पलटता है तो उसकी जगह पे कौन बनते हैं, क्या बने थे, ये आप जान गए थे। तो ये सवाल बनती है और संभावित सवाल जो है बन सकता है, वो मैं बता दिया। और सबसे बड़ी बात, अगर नहीं देखें मेरा पहला वीडियो जो पंचवर्षीय योजना में जो सजाया हुआ रूप से है इम्पोर्टेंट, वो भी देख लीजिएगा, तो आपको और ये समझ में आसानी से आ जाएगा कि क्वेश्चन कैसे बनते हैं, ठीक है। तो ज़रूर देख लीजिएगा। ये जो पीडीएफ था ये मैंने, अम, शुरू में ही था, जो कि मैंने बताना भूल गया, तो ये थोड़ा सा याद कर लीजिए। क्या है कि भारत में आर्थिक जो नियोजन हेतु जो किए गए प्रयास हैं उसके हम डेट भी याद रखेंगे, ठीक है, और कौन किए हैं ये भी याद करेंगे, तो थोड़ा सा ज़रूरी है, तो थोड़ा ध्यान रखिएगा। जैसे भारत के लिए जो है नियोजित अर्थव्यवस्था जो कि हम शुरू में पढ़े थे कि 1934 में कौन लाए थे, तो एम विश्वेश्वर राय की बात आता है या विश्वेश्वर बोला जाता है राय, ये ध्यान रखिएगा। और पूछा जाता है कि राष्ट्रीय नियोजन समिति की अगर बात करें तो ये हमारे पंडित जवाहरलाल नेहरू हैं जो कि 1938 में लाए थे, ये ध्यान रखिएगा। अब बात करते हैं 1944 का, मतलब 1944 में तीन आए थे। तीन कौन कौन आया था, तो बॉम्बे प्लान आया था। आप पढ़े थे कि मुंबई के 8 प्रमुख उद्योगपति ने ये दि-, जो है किए थे मिलकर, ठीक है, 1944 में। एक आया था नियोजन एवं विकास विभाग जो कि सर जो है सर आदर्श, आदर्श, ठीक है, सर आदर्श सियर दलाल जो हैं वो 1944 में ये जो है नियोजित किए थे। गांधीवादी योजना प्लान जो है लाने वाले श्रीमन नारायण जी हैं जो कि 1944 में ही लाए थे। तो ये सब चीज़ जो है योजना जो है थोड़े थोड़े आए हैं जो कि इम्पोर्टेंट है। आपसे पूछेगा जन योजना कब आया था, तो जन योजना लाने वाले आगे व्यक्ति को हम जानते हैं तो श्री एम एन राय जी थे जो कि 1944 में थे, मतलब 1945 का माना जाता है। और सवाल, अच्छा सवाल अगर पूछे तो सर्वोदय योजना से इतना बार क्वेश्चन पूछा है हर एग्जाम में कि आपको ये ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि सर्वोदय योजना बनाने वाले व्यक्ति का नाम है श्री जयप्रकाश नारायण जी, जो कि ये बनाए थे 1950 में बनाए थे, 1950 में बनाए थे। तो ये आपको याद हो गया होगा। आपसे और सवाल क्या पूछेगा, योजना आयोग की स्थापना जो है केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा जो है प्रस्तावित की गई है और कब की गई थी, तो 15 मार्च 1950 ईस्वी को किया गया था योजना आयोग का स्थापना, आप अच्छे से जानते हैं। अगर आपसे पूछे कि राष्ट्रीय विकास परिषद की बात करें तो केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा ये, ये भी जो है प्रस्तावित होता है। आप जानते हैं कि केंद्रीय मंत्री द्वारा मतलब पीएम द्वारा ही किया जाता है, जो कि ये 6 अगस्त 1952 में किया गया था। तो योजना आयोग की अगर बात करेंगे तो 15 मार्च 1950 में, राष्ट्रीय विकास परिषद की बात करेंगे तो 6 अगस्त 1952 में याद रखिएगा, मतलब 1952 मतलब उन्नीस सौ बावन। पंचवर्षीय योजना की अगर बात करें तो हम जानते हैं अप्रैल 1951 से शुरू हो गया था। तो अच्छे से याद रखिएगा 1951 से आपका ये पंचवर्षीय योजना शुरू हो गया था और जितना होना था मैंने बता दिया, लगभग मैंने सारा करवा दिया वन लाइनर।
अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलिएगा। लाइक और सब्सक्राइब करते रहें और जो कमेंट करते हैं उनके लिए तहे दिल से थैंक यू. सब्सक्राइब करते हैं उनके लिए भी थैंक यू. मेरा स्लोगन याद रखिएगा, आप हैं तभी हम हैं। जय हिंद, जय भारत।